आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके Eyebrows एकदम या तो लाइट हैं या Eyebrows एकदम पतले हैं, बाल नहीं आते हैं या कलर ही लाइट है। तो आज का जो वीडियो है उनके लिए डेडिकेटेड है। सबसे पहले हमने लेना है एक चम्मच आंवला पाउडर और उसको हमने करना है हल्का सा सौते, मतलब उसका कलर जब डार्क ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसको हल्का सा, और वो भी सिम आंच पे, एकदम धीमी आंच पे उसको सौते करना है, मतलब हल्का हल्का सा भून लेना है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात और कहना चाहूँगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नहीं आए हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप SCRIBE करिए, Like करिए। बहुत ज़्यादा यूज़फुल home remedies हैं जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ऐसी चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ। और क्योंकि मैं यहाँ पे ये चीज़ इसलिए मेंशन कर रही हूँ क्योंकि आप लोग आते हैं, देखते हैं वीडियो, पसंद भी करते हैं, लेकिन उसको SCRIBE करना भूल जाते हैं, बेल आइकॉन दबाना भूल जाते हैं और फिर मुझे डीएम करके, मुझे डायरेक्ट मैसेज करके उसमें भी आप रेमेडीज़ पूछते हैं कि इसको कैसे लगाया था या ये वाली बात समझ में नहीं आई, तब मुझे लगता है कि हाँ यार देखते तो बहुत लोग हैं, बस SCRIBE करना भूल रहे हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप SCRIBE कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से ये अभी भुन गया है, गैस मैंने कर दी है बंद और इसको अब आपने रख देना है साइड में ठंडा होने के लिए। अब इसके साथ जो सेकंड प्रोसेस है वो आपको क्या करना है ये मैं आपको दिखाती हूँ। आपको चढ़ाना है एक दूसरा अलग से एक बर्तन, जिसमें अब हम इसका जो वाटर वाला जो तैयार करने का सामान है वो हम उसमें बनाएंगे। तो साइड में आपको लेना है एक दूसरा बर्तन, उसमें आप ले लीजिए एक कटोरी पानी या फिर उतना जितना आपको इसका मतलब बना के रखना है। तो 3 से 4 चम्मच ही पानी एक्चुअली इसमें यूज़ होगा आपका, लेकिन अब उतना सा तो आप बनाएंगे नहीं ना, तो थोड़ा तो <laughs> यार एक्स्ट्रा बनाना ही पड़ेगा आपको। तो अब इसमें मैंने एक कटोरी से भी कम एक्चुअली मैंने पानी लिया था। इसमें मैंने आधा चम्मच चाय पत्ती, जो रेगुलर आप घर में यूज़ करते हैं वही वाली चाय पत्ती आपको यूज़ करनी है, और साथ में इसमें आपने डालनी है थोड़ी सी कॉफ़ी। कॉफ़ी से आपके बालों का जो कलर है, Eyebrows का जो कलर है ना, वो बहुत ही सुंदर सा डार्क कॉफ़ी ब्राउन कलर का आएगा। अब इसमें आ गया है बहुत बढ़िया वाला बॉयल। अब क्योंकि कलर कॉफ़ी का और जो चाय पत्ती का कलर है वो दोनों इस पानी में अच्छे से मिल गए हैं, तो बस इस स्टेज के ऊपर आप इसको कर दीजिए बंद और थोड़ा सा होने दीजिए ठंडा, क्योंकि हल्का सा गुनगुना ही हमें हमारे जो लीक पाउडर है उसमें हमें ऐड करने हैं। तो अब इसको बंद करना है और उसके बाद में हमें इसका पानी जो है वो उसमें ऐड करना है। अब जो हमने आंवला पाउडर बनाया था, भूना था, वो हमें ले लेना है एक चम्मच। ये मेरी कटोरी थोड़ी सी गीली थी इसलिए नीचे हल्का सा पानी उसमें रह गया, मैं पोंछना भूल गई। साथ में हमने इसमें ऐड करना है जितना हमने आंवला पाउडर लिया है उसका हाफ इंडिगो, और उतना ही हाफ हमें इसमें डालनी है मेहंदी पाउडर। मेहंदी कोई भी ले लीजिए आप, सर दोस्तों पे लग, सर पे लगाने वाला, चाहे जो भी आपको नेचुरल वाला मिल जाए तो बहुत अच्छा है। तो ये तीनों चीज़ें ले ली हैं। अब इसमें हमारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ऐड करना है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल हमारे बालों की ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा होता है, हमारे Eyebrows को ये घना करने का काम करेगा। तो 3 से 4 ड्रॉप्स आप इसमें ले लीजिए कैस्टर ऑयल की। ड्रॉप्स को अच्छे से माप के लीजिएगा, बहुत ज़्यादा अगर आप ले लोगे तो लिक्विड में आ जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। 4 से 5 बूंदें इसमें मेरी गई थी। और अब हमें इसमें डालना है जो हमने पानी बनाया था उसका, जो चाय पत्ती और कॉफ़ी का जो पानी बनाया था वो वाला, क्योंकि वो हल्का सा गुनगुना रह गया है बस। तो अब हमें इसको ऐड करना है, लेकिन आपको थोड़ी-थोड़ी बैच में आपको इसको ऐड करना है, पतला नहीं बनाना है, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके आप ऐड करिएगा। मैंने जिस तरह से किया है देखिए अभी भी ड्राई है ये। अच्छा दोस्तों, हम लोग हमारे सर के ऊपर तो बहुत ध्यान देते हैं, हाईलाइट करते हैं, मेहंदी लगाते हैं, लेकिन हम ज़्यादातर क्या मतलब मैं बोलूँगी 90% हम हमारे Eyebrows को निगलेक्ट कर जाते हैं कि वो थिक हैं कि नहीं हैं, वह पतले हैं, कलर नहीं है। तो इसीलिए आज मेरे दिमाग में ये नुस्खा आया तो मैंने सोचा ये बनाती हूँ, बताती हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों को इसकी दिक्कत होती है कि Eyebrows में भी बाल वाइट आ गए हैं, जबकि हमारे सर पे बाल वाइट नहीं होते हैं लेकिन Eyebrows में कई बार आ जाते हैं। तो उन्हीं के लिए ये नुस्खा है, बहुत कारगर नुस्खा है दोस्तों, क्योंकि ये मेरा खुद का किया हुआ है इसीलिए मैं बता रही हूँ। इसका कलर बहुत अच्छा आता है। नेक्स्ट वाले जो जो मेरा वीडियो होगा उसमें मैं आई लैशेज़ के लिए भी बताऊंगी कि आप आई लैशेज़ को किस तरह से आप हैवी कर सकते हैं, घना कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको जो ये लगाना है उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगी कि ऐसा नहीं उठाया और हाथ से या उंगली से लगा दिया Eyebrows के ऊपर, नहीं, इसको लगाते वक्त आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर ज़्यादा इधर से उधर लग गया तो एक Eyebrows मोटी लगेगी, कलर उसका जब आ जाएगा, और एक आईब्रो आपकी हल्की लगेगी। इसीलिए लगाते वक्त आपको कि, किस चीज़ से लगाना है, कैसे लगाना है, इसका आपको बहुत ध्यान देना है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिए। अब ये देखिए मैंने किस ब्रश को यूज़ किया है। दोस्तों ये मेरा काजल लगाने वाला ब्रश है जिसको मैं यूज़ करती हूँ इसके लिए, और नहीं तो अगर आपके पास पेंटिंग वाले ब्रश हैं आपके बच्चों के तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको ब्रश से ही लगाना है, हाथ से नहीं। तो I hope दोस्तों आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा, तो SCBRIBE कर लो, Like करो, और मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, बड़ों को प्रणाम।